हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। आज के वीडियो में बिहार राज्य के बारे में सामान्य परिचय को पढ़ेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये बिहार का मैप, ये बिहार का मैप है, नक्शा है। इसमें सारे जिले और पड़ोसी राज्य दर्शाए गए हैं। तो सामान्य जानकारी भी देखते हैं। गठन हुआ है 22 मार्च 1912। राजधानी है इसकी पटना। जनसंख्या जनसंख्या दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हजार चार सौ बावन, ये 2011 के आंकड़ों के अनुसार है। क्षेत्रफल है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। कुल जिले हैं बिहार में 38 और उच्च न्यायालय कहाँ पर है? पटना में है। बिहार का जो राजकीय चिन्ह है वो बोध वृक्ष है, ये होता है, ये बिहार का राजकीय चिन्ह है। राजकीय पशु है जो वो बैल है। राजकीय पक्षी गौरैया है, ये होती है गौरैया। राजकीय वृक्ष है वो पीपल का वृक्ष है, ये पीपल का वृक्ष बिहार का राजकीय वृक्ष है। राजकीय पुष्प गेंदा है। और प्रमुख चित्रकला है जो वो मधुबनी है और इस तरह से बनाई जाती है मधुबनी चित्रकला। पवित्र पर्व है वो छठ पूजा है, बहुत ही पवित्र पर्व माना जाता है बिहार का, तो छठ पूजा होता है ये। राज्य की स्थापना बिहार दिवस यानी बिहार दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। स्थापना हुई है 22 मार्च 1912 को और बिहार दिवस 22 मार्च को मनाते हैं। तो 22 मार्च को बिहार दिवस मनाते हैं और स्थापना कब हुई है राज्य की? 1912 में। राज्य का नाम ऐसा माना जाता है कि इस क्षेत्र में बौद्ध मठों बिहारों की अधिकता के कारण इस क्षेत्र का नाम बिहार पड़ा। उल्लेखनीय है कि यह क्षेत्र प्राचीन समय में बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र रहा है। यहाँ पर बौद्ध मठ हैं बहुत ज़्यादा, बौद्ध बिहार जिन्हें कहा जाता है, तो इसलिए इसका नाम बिहार रखा। और यहाँ पर प्राचीन समय में इसे बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र रहा है, इसलिए इसका नाम बिहार पड़ा। राज्य की राजधानी, राज्य की राजधानी वर्तमान में पटना है। प्राचीन समय में पाटलिपुत्र, पुष्पपुर, कुसुमपुर तथा अजीमाबाद इसके अन्य नाम रहे हैं। ये सभी अन्य नाम इसके पटना के रहे हैं, यानी बिहार की राजधानी के अन्य नाम ये रहे हैं प्राचीन काल में, लेकिन वर्तमान में बिहार की राजधानी है पटना।
राज्य की भौगोलिक स्थिति क्या है? चौबीस अंश बीस मिनट दस सेकंड से सत्ताईस अंश इकतीस मिनट पंद्रह सेकंड उत्तरी अक्षांश तथा तिरासी अंश उन्नीस मिनट पचास सेकंड से अठासी अंश सत्रह मिनट चालीस सेकंड पूर्वी देशांतर के मध्य। राज्य का क्षेत्रफल कितना है? राज्य का क्षेत्रफल है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। देश का बारहवां सबसे बड़ा राज्य, मतलब क्षेत्रफल की दृष्टि से बारहवां राज्य है। पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है? चार सौ तिरासी किलोमीटर। पूर्व से पश्चिम की लंबाई ऐसे यहाँ से यहाँ तक की लंबाई होगी चार सौ तिरासी और उत्तर से दक्षिण की लंबाई ये वाली तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर। राज्य की सीमा से लगे राज्य पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, झारखंड। झारखंड तो बिहार से ही विभाजित होकर बना है, तो राज्य की सीमा से कितने राज्य लगे हैं? तीन राज्य लगे हैं, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और झारखंड। राज्य की सीमा से लगा देश नेपाल, और किस दिशा में? उत्तर दिशा में। तो राज्य की सीमा से लगा देश कौन सा है? नेपाल। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल संपूर्ण भारत में दो दशमलव आठ छः प्रतिशत, संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का दो दशमलव आठ छः प्रतिशत है भारत बिहार का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला बिहार में जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है वो पश्चिमी चंपारण है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला शिवहर है। सबसे पूर्वी जिला, सबसे पूर्वी जिला बिहार का है किशनगंज, सबसे पश्चिमी जिला कैमूर है, सबसे उत्तरी जिला पश्चिमी चंपारण और सबसे दक्षिणी जिला गया। जिलों की संख्या अड़तीस है। विधानमंडल कैसा है? द्विसदनीय है, उच्च सदन विधान परिषद, निम्न सदन विधानसभा। विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? दो सौ तैंतालीस। विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? पचहत्तर। लोकसभा सदस्य की संख्या है चालीस और राज्यसभा सदस्य की संख्या है सोलह। लोक नृत्य कौन कौन से हैं? कठघोड़वा, छऊ लौंडा, धोबिया, झिझिया, झारनी, कर्मा तथा डोमकच, ये लोक नृत्य हैं बिहार के। मुख्यमंत्री वर्तमान में श्री नीतीश कुमार जी हैं और राज्यपाल हैं श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। राष्ट्रीय उद्यान बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम चंपारण स्थित वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है। एक ही राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पर और उसका नाम क्या है? वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान।
वन्य जीव अभ्यारण्य है भी है यहाँ पर, तो वन्य जीव अभ्यारण्य कौन कौन से हैं? वाल्मीकि वन्य जीव अभ्यारण्य पश्चिम चंपारण में है। गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य गया में है। भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य मुंगेर में है। उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य पश्चिम चंपारण में है। कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य रोहतास में है। राजगीर वन्य जीव अभ्यारण्य नालंदा में स्थित है। राजौली वन्य जीव अभ्यारण्य नवादा में है। कुशेश्वर स्थान पक्षी अभ्यारण्य दरभंगा में है। बैडेला सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य वैशाली में है। नाटकी डैम पक्षी अभ्यारण्य जमुई में है। नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य जमुई में है। कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य बेगूसराय में स्थित है। वन्यजीव अभ्यारण्य थे। अब बिहार के बारे में एक और महत्वपूर्ण जानकारी है, बोध गया। ये बिहार में स्थित है, एक प्राचीनतम शहर है। लगभग 500 ईसा पूर्व यहाँ गौतम बुद्ध ने फाल्गु नदी के किनारे बोध वृक्ष के नीचे बैठकर कठिन कठिन तपस्या की थी। इसके बाद उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो प्रश्न पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? तो बोध गया में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जो बिहार में स्थित है। तो बिहार के बारे में ये सामान्य जानकारी थी। क्या क्या पढ़ा सामान्य जानकारी में, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। ये रहा बिहार का मैप। गठन हुआ है 22 मार्च 1912 को और बिहार दिवस भी 22 मार्च को मनाया जाता है। राजधानी पटना है। जनसंख्या है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन, दो हज़ार ग्यारह के आंकड़े के अनुसार। क्षेत्रफल है चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, कुल जिले अड़तीस है। उच्च न्यायालय पटना में स्थित है। राजकीय चिन्ह बोध वृक्ष है, याद रखिएगा इसको। राजकीय पशु बैल है। राजकीय पक्षी गौरैया है। राजकीय वृक्ष पीपल है। राजकीय पुष्प गेंदा है। प्रमुख चित्रकला मधुबनी है। पवित्र पर्व यहाँ का छठ पूजा है। तो स्थापना दिवस इसका 22 मार्च बता दी बता ही दिया है। राज्य का नाम, राज्य का नाम यहाँ पर नाम बौद्ध विहारों की अधिकता के कारण इस राज्य का नाम बिहार पड़ा। राज्य की राजधानी पटना है। प्राचीन समय में इसे पाटलपुर, पुष्पपुर, कुसुमपुर तथा अजीमाबाद इसके अन्य नाम रहे हैं। भौगोलिक स्थिति भी बता दी है, राज्य का क्षेत्रफल भी बता दिया है और बारहवां राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। पूर्व से पश्चिम की लंबाई चार सौ तिरासी किलोमीटर है, उत्तर से दक्षिण की लंबाई तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर है। राज्य की सीमा से लगे राज्य हैं पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, झारखंड। राज्य की सीमा से लगा देश है नेपाल और उत्तर दिशा में स्थित है। संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का दो दशमलव आठ छः प्रतिशत है बिहार का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण और सबसे छोटा जिला शिवहर।
सबसे पूर्वी जिला किशनगंज, सबसे पश्चिमी कैमूर, उत्तरी पश्चिमी चंपारण और दक्षिणी गया। जिलों की संख्या अड़तीस। विधानमंडल द्विसदनात्मक है, उच्च सदन विधान परिषद है, निम्न सदन विधानसभा है। विधानसभा सदस्यों की संख्या दो सौ तैंतालीस है, विधान परिषद सदस्यों की संख्या पचहत्तर है, लोकसभा सदस्य की संख्या चालीस है, राज्यसभा सदस्य की संख्या सोलह है। लोक नृत्य यह भी पढ़ लिए हैं। मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी हैं, राज्यपाल श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर हैं। राष्ट्रीय उद्यान एक ही है यहाँ पर, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जिसका नाम है। ये वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में जानकारी है और एक जो गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था बोध गया, वो बिहार में स्थित है। तो ये बिहार के बारे में सामान्य जानकारी थी। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.